हेलो, नमस्कार, मेरे सातियों का ऐसे उमीद यहीं कि बहुत अच्छे, बहुत मस्त ही ह Ёँगें, आज की प्रूपल्ट्य, है बहुत सांदार प्रूपल्ट्य, है बहुत कम रेट में बिकने कहीं, तो इसे आप खरी दना चाहें तो खरी सकते हो, कहां पर जमीन पढ़ने वा और रोड से सठीग लगा हुआ जमीन का फार्म देख रहे हैं और गाउं से अटेच कम रेट में जमीन और इस लोकेसर पर जमीन काफी ज्यादा मांग थी और नहीं मिल पा रही थी और मिल चुकी है यह वाली जमीन तो हम यह वाला वीडियो जरूर बना करके अपने यूटूब चैनल पर बिजिट कर रहे हैं तो चैनल को जरू सब्सक्राइब करके बेल आइकन वाली घंटी दावकर और कर लेना इससे यही होगा जो अगला वीडियो है उसकी सबसे पहले आपको मिलेगी सबसे पहले आप भी वीडियो देख सकेंगे और सबसे पहले आप यहीं जो हैं वहां का आड्रेस भी पा सकते हैं तो हम करते हैं तोस्तों इस बीडियो को स्टाट अपना समय गंवाते हुए नहीं कि जमीन कहां पर पढ़ने वाली है यहां पर एक विगहा में 20 विशुए होती है एक अईकड में पांच विगहा जमीन उपस थित है इस खेत कि यहां पर यह चोटा सा एक गाउ है और हिंदू की वादिया यहां पर है और यह जमीन की तहसिल क्या पढ़ने वाली है और क्या इसका सलूसन रहेगा पूरी फूल जानकारी आपको आज इस वीडियो में मिलेगी केतमाली जिसे भी बात करने को मिल जाएगा यह जो देख रहे हैं जमीन तो जिला हर्दोई की अंद्रगत में जमीन आ रही है और तहसील की बात करेंगे तो यहाँ पर साहाबाद तहसील है और साहाबाद तहसील से इस जमीन की पक्की रिष्ट्री के साथ में इस जमीन को अपने नाम करवाने का मौका मिल सकता है तो यह जमीन को आप अगर करीदना चाहते हो 74 विघा जमीन है इसमें आप अगर 20 विघा जमीन लेना चाहते हो तो ले भी सकते हो 24 विघा ले सकते हो 30 विघा ले सकते हो बलकिन 20 विघा के नीचे इस जमीन में उपलब्द नहीं है और अगर 20 विघा जमीन लेना चाहते हो 30 व खेती होती है अधर अधर फसले यहां पर हो जाती है जैसे कि गर्णा मक्का है और फिपिड मिंट हो गए रहा है जो इसमें आप फसल करना चाहते हो कर सकते हो गयों हुए धान है इस परकार की यहां पर फसले हो जाते हैं मिट्टी देखी रहे हो कितनी सांदार मिट्टी है औ और इसके बगल में मिल रहे ऑगल में और सफ तरप जब जाएंगे यम कहां एक लगवे रोड से अच्छा योछी prosecutors घचाएं तो अच्छी जगा पर यहां पर तो यमीन पुरवा पर यहां पर से जमीन का फार्म और यहां डाम रोड तक यह जमीन आप खरीदना चाहते हो तो तो केतमाली जी का नाम है बिनोध गडरिया और यह जो बिनोध गडरिया है यहाँ पर ज्यादा ही कुछ solution मांगा जाता है बिए भी बता दिया जाता है कोमेंट में हमसे कहा जाता है या फिर हमारे जो की OBC में आते हैं तो इनकी जो जमीन है किसी भी प्रकार का अगर कोई व्यक्ति खरीदना चाहता है जमीन तो खरीद सकता है और यह 74 भी गहाँ जमीन है बहुत अच्छी जमीन है अगर हम जमीन की रेट की बात करेंगे तो यहां पर जमीन की रेट है एक लाख पंदरा हज से रेंज की गई है और यह जमीन देख रहे हैं एक लाख पंदरा हजार रुपे तो यह जमीन आपको अगर खरीदना है तो खरीद सकते हो बिल्कुल खरीद सकते हो उसके लिए आपको क्या करना होगा हम थोड़ा सा आप से और सलूशन करेंना चाहते हैं अगर किसी परकार से नंबर पर सेंड कर दिजेगा फिर अपना लोकेशन आड्रेस बायो डाटा पूरा जो है बताना पड़ेगा बताने के वान हम आपका वीडियो बनागर के विकाओ जमीन प्रोपालिटी यूट्यू चैनल पर अपलोड करेंगे उसका कोई चार्ज कोई बिल आपको नहीं जा रहा है और एक बिगहे में 20 विस्वा जमीन यहां पर बताया जा रहा है एक लाख पंदरा हजार रुपे प्रति बिगहा जमीन है और इसकी जो बोरिंग रहेंगी और इस खेत में जो है चार पेंड लिप्टिस के देखने को मिलेंगे वह भी आपको निसुल में मिल जा जा घर के भी उनसे प्रसंटल भी बात कर सकते हो अगर किने हमारे चेनल के मादमjal से खरीदना चाहें तो हमारे मैं नहीं बीखने को मिल जाएक अपको हमें पर फालो करिएगा हम scientist करते हैं चेनल के डरूंड मेंहें जाएगा हमारा वहाँ पर आपको facebook मिल जाएगा और हमसे facebook पर जुड़ करके जो है दोस्तों बात भी कर सकते हो। हम facebook पर जो है reply करते हैं और facebook के तुरू से जो है हम बात करते हैं और हम वहाँ पर पूरा solution निकाल कर दे देते हैं तो आपको घबडाना नहीं मैं लेकर के आए हैं आपके लिए ये विकाव जमीन प्रोपल्टी यूटूब चैनल तो आप अगर जिस लोकेशन की जमीन खरतना चाहते हो तो नहीं मिल पा रही उस लोकेशन की जमीन तो आपको क्या करना होगा हमारे जो मेल मैंने बताया है हमेरे मेल पे आईएगा उसी लोकेशन का जो है सेंड कर दीजिएगा लिख करके कि हमें इस लोकेशन पर जमीन लेना है और कितनी लेना है ये भी आपको लिख देना है और साथ साथ में अपना एक मोबाइल नंबर भी वहाई पर आड़ कर देना तो हमवाला वीडियो आप तक प्रुवाइट करवाएंगे और आपका जो मोबाइल नमबर रहेगा हम अपने टीम के साथ में जोड़ देंगे और आपको वहीं से काल टू काल आएगी वहाँ पर जो है आपको सलूसन देखने को मिल जाएगा और आपको उस लोकेशन की जमीन भी देखने को मिल जाएगी पसंद आजाए उस लोकेशन की जमीन भी खरीज सकते हो और नहीं पसंद आए तो मत खरीदना पहले जब खरीदना तो उससे पहले कागज पुत्तुर पूरी तरह से मेंटेन देख लेना और सुरच्छी जमीन होना चाहिए और आपको पसंद आ जाए तो उस लोकेशन की जरूर जमीन खरे लिजेगा तो आईएगा हमारे मेल पर संपर कर लिजेगा और हम आपको वहीं से सलूसन करते हैं तब तक के दोस्तों नमस्कार मिलेंगे अगले वीडियो में